अच्छा एक बात बताईए अगर आपकी तरफ गर्मी पड़ रही है बारिश नहीं हो रही है या मौसम सुहाना नहीं हो रहा तो क्या आप भी यहीं बोलते हैं कि लगता है सारे पापी यहीं रहते हैं वाकई उत्तर भारत के कई स्टेट्स में ऑक्टोबर में भी इतनी गर्मी जेली नहीं जा रही तो इस गर्मी से राहत पाने के लिए हमने सोचा दूर से ही सही कश्मीर के हसीन नजारों को महसूस कर लिया जाए अरे रिफद यहां तो देखिए गर्मी पड़ रही है कश्मीर का क्या हाल है अगर कहीं पे जमीन पे जननत है वो यहीं है यहीं है यहीं है और मैं आपको दिखाओं कि अगर मौसम के साथ ही इन चीजों को हम लिंक करें तो मैं यह कहूं कि हाल ही में यहां एक गाना जो है सुपर हिट हो गया कश्मीरी में डाउन टाउन के नाम से काफी मशूर है वो और उसमों वो कहता है जो सिंगर है वो कहता है इस गई बदल यानि हम डिफरेंट है मौसम के लिए हाल से हम बहुत डिफरेंट है जैसा आपने कहा कि बाकी नौर जो पूर Pourquoi में एं है जो को गुल्मा की जामन पर वाका है और आप देख सकते हैं यह यह जो पहाडिया आप देख रहे हैं ये गुल्मा की पहाडिया है और यह-एंचे घ्रिफ है बिल्कुल कि नौर्मल रहता है कम रहता है है या साथ के गरीब टेंपरेचर रहता है, साथ डिगरी के करीब रात को टेंपरेचर रहता है, क्या है गुलमाग हो, टंगमाग हो, या पूरा एरिया हो, हिली एरिया, यहाँ पे रहने का एक अलगी मज़ा है, लेकिन फिलाल मासम विबाग का कहना है कि आने वाले दिनों में, यानि 10 तारिक तक मौसम खुश्क रहेगा, कहीं कहीं पे पहाड़ी इलाकों में बुंदा बांदी हो सकती है और टमपरेचर यही दिन में तकरीबन 20 से लेके 26 डिगरी के दर्मियान आने वाले दिनों में रहेगा तो यह कहा जा सकता है कि मौसम बाकी देश की स्टेट्स के मुकाबले में यहाँ पर बहुत ही सुहाना है जी मौसम सुहाना है, देख के लग भी रहा है, आपको अंदाज़ा भी नहीं है रिफट कि यहाँ गर्मी में बैठे लोग कितना जल रहे होंगे देखे हरीम, जो दूप से जलते हैं ना, वो कश्मीर के इस थंड़े मौसम को देख के भी जरूर जल रहे होंगे तो उन्हें मेरी दावत है कि वो यहाँ आएं कश्मीर के इन नजारों से लुट पंदोज हो और आपको भी में दावत दे रहा हूं और बाकि जो मेरे कलीक्स हैं उन सबको में दावत देता हूं कि बीच बीच में आया करें बहुत ही खुबसूरत पानी है बहुत ही ठंडा पानी होता है और साथी यह जो पानी है सीचाई के लिए लोग इस्तिमाल करते हैं और यह पीने के लिए भी लोग इस्तिमाल करते हैं इतना साफ पानी है इस वकत हम एक रिवर के बीच में हैं और इरिद गिर्द हमारे पान उससे मौसम और ठंडा हो जाता है अब विंटर की तरफ हमें अप्रोच कर रहे हैं विंटर आ रहा है लेकिन आज चूंकि अक्टोबर है और आज भी यहां पे मौसम बहुत ही अच्छा है जितने भी टूरिस्ट आना चाहें और जिनको अभी वहां गर्मी से जलन होती है वह यह जो नजारे हैं उनका उठा सकते हैं और आपको भी दावत है कि आप यहां आएं और मौसम का मज़ा लें बहुत शुक्रिया रिफत जरूर कोशिश करेंगे कि ओफिस से छुट्टी लेकर कश्मीर घूमाएं चलिए साती श्री नगर का तापमान देख लेते हैं यहां पर आज मैक्सिमम टेंपरिचर 39 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है और मिनिमम टेंपरिचर सिर्फ 11 डि कम हुई और अब यह तपिश यहां आज का मैक्सिमम टेंपरिचर 33 डिग्री सेल्सियस है और मिनमम टेंपरिचर करीब 24 डिग्री सेल्सियस बताया जा रहा है पंजाब से कुछ बहतर मौसम वैसे मद्ध प्रदेश में जहां धूप तो है लेकिन उतनी तपिश वाली मिली है पंच केदारों में एक मद महेश्वर में हफ्ते की शुरुआत में भारी बारिश हुई जिससे पूरे मंदर परिसर में पानी लबालब भर गया बताया जा रहा है कि इससे मंदर परिसर में रखा सारा सामान भी खराब हो गया वीडियो में तो आप देख सकते हैं कि मंदर के चारों तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है वही बात है कि ना ज्यादा गर्मी अच्छी लगती है और ना जरूरत से ज्यादा बारिश तो उतराखन की राजधानी देहरा दून का टेम्परिचर जानते हैं यहां पर आज मैक्सिमम टेम्परिचर 32 डिग्री सेल्स स्थ बताया जा रहा है देखिया अब जैसे लखनाओ में फिर वही तपिश वाली गर्मी है यहां का टेम्परिचर जानते हैं यहां मैक्सिमम टेम्परिचर 34 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है जैपूर का भी वही हाल है मौसर विभाग के मुताबिक आज यहां मैक् गुजरात के एहमदाबाद में बादलों के बावजूत तापमान हलका बढ़ ही गया है मैक्सिमम और मिनिमम दोनों तापमान कल के मुकाबलयात ज्यादा रहने का अनुमान है यहां आज मैक्सिमम टेम्टुचर 35 डिग्री सेल्सियस बताया जा रहा है और जो मिनिमम टेम्ट क्यार से देखिए दूर दूर तक मैंसे धूप वाला ही मोहल नजर आ रहा है लेकिन तस्वीर ही क्यों आईशा खुद वहीं मौजूद है तो उनसे ही पूछ लेते हैं अरे आईशा चेहरे पर गौगल्स क्या गर्मी जादा है क्या हां हरीम अब क्या बताओं निकली थी आ हमस इतनी कि इंसान का हाल बेहाल हो जाए हाना कि कहीं कहीं बादल उरते हुए आ जा रहे हैं और सूरज छिप जा रहा है लेकिन उसके बावजूद गर्मी में कोई कमी नहीं है और लोगों का पसीना लगातार निकल रहा है अब आपको क्या ही बताएं आप तो स्टूडिय में जो हो सही बात है हम तो यहां परेशी में थ्म हें बाहर धूर नहीं तो गर्मी का ऐसास दुगणा होगा लेकिन आक्ट्यूबर में ऐसा मॉसम हो क्यों रहा है हरीम आसल में यह मॉन्सून के लोटने का वक्त है तो यह जो गर्मी और औमस हैna ऐसी से ही मॉन सुन्त रु रही है ना तो मौनसून के बापसी की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है चलिए शुक्रिया आईशा साथ ही दिल्ली का टेम्टरिचर भी बता देते हैं यहां पर आज मैक्सिमम टेम्टरिचर 35 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है और मिनिममम टेम्टरिचर 25 डि 32 डिग्री सेल्सियस है जबकि मिनिममम टेम्टरिचर 26 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है पश्यम बंगाल की राज़दानी कोलकाता में भी कुछ अलग मौसम नहीं है यहां गर्मी और उमस यहां भी वैसे ही है तो यहां पर मैक्सिमम टेम्टरिचर आज है 36 डिग्र सेल्सियस रहने का अनुमान है और आप पटना के मौसम का हाल जान लेते हैं यहां भी बादलों ने उमस वाला महौल ही बनाए रखा है यहां पर मैक्सिमम टेम्टरिचर आज 31 डिग्री सेल्सियस है और मिनिममम टेम्टरिचर 25 डिग्री सेल्सियस बताया जा रहा है 36 गड़ के रायपुर में हल्की बारिश के साथ आंधी के चांसे बताए जा रहे हैं लेकिन तापमान कल के जैसा ही है रायपुर में आज माक्सिमम टेमटरिचर 33 डिग्री सेल्सियस और मिनमम टेमटरिचर 25 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है अब जारखंड के राची का तापमान भी जान लेते हैं राची में मैक्सिमम टेमटरिचर 30 डिग्री सेल्सियस है जबकि मिनमम टेमटरिचर 21 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है ओडिशा में मौसम कुछ बहतर है क्योंकि यहां बादल तो है साथ ही तेज हवाएं भी चल सकती है यहां पर आज मैक्सिमम टेमटरिचर 34 डिग्री सेल्सियस है और मिनमम टेमटरिचर 25 डिग्री सेल्सियस असम की राजधानी गौहाटी में ताप्मान कल की मुकाबले हल्का सा बढ़ गया है यहां पर आज मैक्सिमम टेमटरिचर 35 डिग्री सेल्सियस और मिनमम टेमटरिचर 26 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है चिन्नई में बारिश के आसार हैं साथ ही अगर तापान की बात करें तो चिन्नई में आज maximum temperature 34 degrees Celsius और minimum temperature 26 degrees Celsius बताया जा रहा है और Bengaluru की बात करें तो यहाँ पर maximum temperature आज 39 degrees Celsius है और minimum temperature 21 degrees Celsius रहने का अनुमान है दिन में एक दुबार बारिश भी हो सकती है चलिए जी हमने तो बता दिया देश के शहरों के मौसम का हाल आपको जाते जाते छोड़ जाते हैं इन तस्वीरों के साथ देखिए दरा स्पेन के लापार्मा के ज्वाला मुखी को जो पिछले दो हफते से ऐसे ही लावा उगल रहा है झाल झाल